प्रीवियस वीडियो में पढ़ा गया था Down syndrome, और Down syndrome जो है एक ऑटोसोमल डिसऑर्डर है जिसमें ऑटोसोम्स जो हैं नॉन डिसजंक्शन करते हैं, और Klinefelter syndrome में सेक्स क्रोमोसोम्स जो होते हैं उनका नॉन डिसजंक्शन होता है। ह्यूमन बॉडी में 46 क्रोमोसोम्स एक डिप्लॉयड सेल में होता है और उसमें से 44 जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो ऑटोसोम्स होते हैं और एक पेयर जो है सेक्स क्रोमोसोम का होता है। मेल्स में ये एक्स वाई होता है ट्वेंटी थर्ड पेयर, और फीमेल्स में ये ट्वेंटी थर्ड पेयर, तेईसवां पेयर जो होता है वो एक्स एक्स का होता है। क्या होगा जब ये सेक्स क्रोमोसोम्स का नॉन डिसजंक्शन होगा? एक ये मैरिज है जिसमें ये मेल है, इसमें मेल का नॉन डिसजंक्शन हो रहा है, मेल सेक्स क्रोमोसोम्स का, मेल सेक्स क्रोमोसोम्स का इसमें नॉन डिसजंक्शन शो किया गया है, और ये फीमेल है जिसमें इसका प्रॉपर सेपरेशन हो रहा है। मेल में जो प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट होगा टेस्टिस में, वही स्पर्म का फॉर्मेशन करेगा, तो ये मायोसिस डिवीजन के द्वारा गैमीट्स का फॉर्मेशन होगा। जितने भी पेयर्स होते हैं मायोसिस में सब वो अलग-अलग सेल में चले जाते हैं। तो देखिए यह एक पेयर है सेक्स क्रोमोसोम का एक्स वाई फादर की साइड का, जिसमें एक्स वाई जिनको सेपरेट हो जाना चाहिए था वो सेपरेट न होके ये एक्स वाई दोनों लगे लगे एक ही गैमीट में चले जा रहे हैं और एक गैमीट इसका इम्प्टी हो जा रहा है सेक्स क्रोमोसोम के द्वारा। न तो इसमें एक्स आया न तो वाई आया, दोनों साथ साथ हो गए। और ये फीमेल है जिसका एक पेयर सेक्स क्रोमोसोम होगा और ये दोनों सेक्स क्रोमोसोम्स इसके जो हैं ये सेपरेट हो जा रहे हैं <clears throat> properly, जैसे नॉर्मली सेपरेशन होता है। तो ये गैमीट्स बन गए, ये मेल का गैमीट बना जिसमें सेपरेशन नहीं हुआ सेक्स क्रोमोसोम्स का, तो ये नॉन डिसजंक्शन है सेक्स क्रोमोसोम्स का, और यहाँ पर दोनों सेपरेट हो जा रहे हैं। यहाँ पर नॉर्मली जैसे होता है वो हो, गैमीट फॉर्मेशन हो रहा है। इसको क्रॉस कराया जा सकता है मेल और फीमेल का। तो देखिए ये जो है आ, इसको मेल साइड कंसीडर कर लीजिए, ये मेल का सिंबल है और ये फीमेल का सिंबल है, ये फीमेल साइड ट्रीट कर लीजिए। इन दोनों का जब फर्टिलाइजेशन होगा, मेल और फीमेल, मेल का स्पर्म और फीमेल का जो है ओवम जब फर्टिलाइज करेगा तो क्या रिजल्ट्स आएंगे? तो ज़्यादा सहूलियत होगी कि एक चेकर्स बोर्ड बना लिया जाए और इधर फीमेल का है ये मेल का है, तो ये इसको ये फर्टिलाइज करेगा ओवम और स्पर्म, तो ये एक्स एक्स वाई बन जाएगा। सामान्यतया तो एक्स वाई होना चाहिए था, लेकिन एक एक्स यहाँ पर एक्स्ट्रा आ गया, यहाँ पर एक्स जी ओ हो गया, जिसमें कोई सेक्स क्रोमोसोम नहीं गया, उसके लिए ओ डिनोट कर दिया जा रहा है। तो इसमें कोई सेक्स क्रोमोसोम नहीं है, ये एम्प्टी है सेक्स क्रोमोसोम से, इसको ओ डिनोट कर दिया जाएगा। तो यहाँ पर हो, इसका जब क्रॉस होगा तो ये एक्स ओ हो जाएगा। दूसरे फीमेल के गैमीट को देख लीजिए, ये दूसरा वाला गैमीट भी है, तो ये इससे जब क्रॉस करेगा तो एक्स एक्स वाई आ गया, और ये जो है इस किसी सेक्स क्रोमोसोम वाले गैमीट से जिसमें नहीं है उसे क्रॉस करेगा तो एक्स ओ आ गया। ये एक्स एक्स वाई और एक्स एक्स वाई ये Klinefelter syndrome वाले क्रोमोसोम्स हो गए। ये एक ऐसा मेल बनाएगा जो फेमिनाइज्ड होगा, जिसमें फीमेल्स के कैरेक्टर्स अधिक डेवलप करेंगे। मेल तो होगा लेकिन फीमेल्स के कैरेक्टर्स इसमें डेवलप करेंगे। और ये एक्स ओ वाला एक्स ओ वाला जो कॉम्बिनेशन है ये टर्नर सिंड्रोम दोनों बनाएगा और ये दोनों जो है Klinefelter syndrome बनाएंगे। तो मैंने आपको बताया कि Klinefelter syndrome में ये फेमिनाइज्ड मेल होते हैं। ये ऐसे तो एक नॉर्मल मेल में डेवलप करेंगे, लेकिन इनकी बॉडी में बहुत सारे फीमेल्स के कैरेक्टर्स होंगे। फीमेल्स के कैरेक्टर्स में जैसे जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स होते हैं, आप जानते होंगे कि फीमेल्स में ब्रेस्ट का डेवलपमेंट होता है, फीमेल्स में हेयर कम होते हैं, और इस Klinefelter syndrome वाले मेल्स में जो मेल होंगे उनके फेस पर हेयर कम पाए जाएंगे। ये जो मेल होंगे ये यूजुअली थोड़ा सा टॉलर होंगे, नॉर्मल साइज से थोड़े से ये बड़े होंगे। कि ऐसे मेल्स में थोड़ा सा ब्रेस्ट का डेवलपमेंट हो जाएगा, लेकिन इनकी जो टेस्टिस होंगी, टेस्टिस जो है नॉर्मल टेस्टिस से स्मॉलर होंगी, साइज थोड़ा छोटी होगी, और इनकी जो वॉइस पिच होगी, बोलने की पिच जो होगी वो नॉर्मल से थोड़ा सा ज़्यादा होगी, अधिक होगी। ऐसे सिंड्रोम वाले व्यक्ति में एजुकेशनल प्रॉब्लम होगी और इनमें बिहेवियर की भी प्रॉब्लम होगी। तो दोनों तरह की ये डिफ़िकल्टीज़ को फेस करेंगे। Klinefelter syndrome वाले जो बच्चे होंगे, सामान्यतया 500 अगर बर्थ होती है बच्चों की 500, तो उन 500 में एक जो है क्लाइनफेल्टर वाला भी बच्चा मिलेगा, जिनमें जैसे जैसे डेवलपमेंट होगा मेल तो रहेगा लेकिन उसके बॉडी में फीमेल्स के भी कैरेक्टरिस्टिक्स आएंगे। और Klinefelter syndrome वाले जो व्यक्ति होंगे उनमें इनफर्टिलिटी होगी, वो फर्टाइल नहीं होंगे, वो बच्चे नहीं प्रोड्यूस कर सकते हैं, इसमें स्पर्म का फॉर्मेशन नहीं होगा। तो ऐसे लोगों में क्या होगा, अगर ये ऐसी कंडीशन को प्रिवेल करते हैं तो जब इनकी समझ डेवलप होती है तो थोड़ा सा ये कभी-कभी हीन भावना से भी ग्रसित हो जाते हैं, और इसकी डायग्नोसिस भी जो है at the age of puberty होती है। जब करीब 14 और 15 इयर्स में जब ये पहुंचते हैं तब इस सिंड्रोम का पता चलता है। ऐसे व्यक्तियों को हार्मोन दिया जा सकता है और वो मेल हार्मोन दिया जा सकता है। और मेल हार्मोन देने से इनकी बॉडी में जो ब्रेस्ट का डेवलपमेंट होता है वो ब्रेस्ट जो है नॉर्मल साइज़ को आ जाएगा जैसे मेल्स में होते हैं। ये सेक्सुअल लाइफ एंजॉय कर सकते हैं, सेक्सुअल लाइफ लीड कर सकते हैं, लेकिन स्पर्म का प्रोडक्शन नहीं होगा, इनफर्टाइल रहेंगे, बच्चे नहीं इनको पैदा हो सकते हैं और इनफर्टिलिटी इनकी बरकरार रहेगी। Klinefelter syndrome वाले जो व्यक्ति होंगे उनके सेल्स में एक क्रोमोसोम एक्स्ट्रा आ जाएगा। ये देखिए दोनों साथ रह गए हैं, सेपरेट नहीं हुए हैं, एक्स एक्स वाई हो गया तो 46 की जगह पर 47 क्रोमोसोम्स जो हैं इनके एक सेल में होंगे।